सफलता की कहानी एक दिन में नहीं लिखी जाती। सफलता एक ऐसा पेड़ है जिसे लगाने वाले से ज़्यादा फायदा उसे दशकों तक सींचते रहने वाले को होता है। आज की स्टोरी में हम आपके सामने ला रहे हैं एक ऐसी ही सफलता के पेड़ की कहानी। इस ब्रांड को रोपण 1945 में किया और फिर दशकों तक इसे सींचने के बाद ये दुनिया भर में अपना नाम कमा चुका है। हम यहाँ बात कर रहे हैं महिंद्रा एम मोहम्मद कंपनी की। जी हाँ, मेरे से कोई बोलने में गलती नहीं हुई है, बल्कि ये सच है। हालांकि अब ये ब्रांड दुनिया भर में महिंद्रा एंड महिंद्रा के नाम से ही प्रसिद्ध है, लेकिन इस कहानी की शुरुआत महिंद्रा एंड मोहम्मद से होती है। आज आनंद महिंद्रा जैसे बिजनेसमैन की मेहनत की वजह से महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप सफलता की ऊंचाइयां छू रहा है, लेकिन एक वक्त ऐसा आया जब इस कंपनी के ऊपर बंटवारे की जबरदस्त मार पड़ी। तो चलिए आप जानते हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा कैसे बना महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप के इतिहास के बारे में। नमस्कार, SUNNICE NEWS देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ सलोनी सनी। महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप की कहानी शुरू होती है साल अठारह सौ बानवे से। इस साल जगदीश चंद महिंद्रा का जन्म हुआ और इसके ठीक दो साल बाद यानी अठारह सौ चौरानवे में पैदा हुए कैलाश चंद महिंद्रा। जैसी और कैसी महिंद्रा कुल नौ भाई बहन थे। छोटी सी उम्र में दोनों भाइयों के सर से पिता का साया उठ गया। पिता के जाने के बाद माँ और आठ भाई बहनों की जिम्मेदारी जगदीश महिंद्रा के कंधों पर आ गई। जैसी महिंद्रा की उम्र भले ही कम थी, मगर उनके हौसले बुलंद और सोच दूरदर्शी थी। उन्होंने उस दौर में भी शिक्षा के महत्व को अच्छे से समझ लिया था। यही वजह थी कि उन्होंने अपने साथ-साथ अपने भाई बहनों को भी उच्च शिक्षा दिलाने का पूरा प्रयास किया। उन्होंने अपने छोटे भाई कैसी महिंद्रा को पढ़ाने के लिए कैम्ब्रिज भेजा। पढ़ाई पूरी करने के बाद कैसी ने अमेरिका में नौकरी की और इसके बाद साल उन्नीस सौ बयालीस में इन्हें यूएस में इंडियन फ्रेंचाइजी मिशन का हेड नियुक्त किया गया। साल 1945 में कैसी जब भारत लौटे तो उन्हें उच्च सरकारी पदों के साथ-साथ कई निजी संस्थानों में बड़ा पद ऑफर हुआ, लेकिन उन्होंने अपने बड़े भाई जैसी महिंद्रा और मित्र मलिक गुलाम मोहम्मद के साथ मिलकर अपना नया बिजनेस शुरू करने का मन बनाया। इस तरह इन तीनों ने मिलकर साल 1945 में महिंद्रा एंड मोहम्मद कंपनी की नींव रखी। आज भले ही महिंद्रा एंड महिंद्रा अपनी पावरफुल गाड़ियों के लिए जानी जाती हो, लेकिन इसकी शुरुआत एक स्टील कंपनी के रूप में हुई थी। महिंद्रा भाइयों ने सोचा था कि वह मलिक गुलाम मोहम्मद के साथ मिलकर महिंद्रा एंड मोहम्मद को देश की बेहतरीन स्टील कंपनी बनाएंगे, लेकिन देश के बंटवारे के बाद उनके सपने को बड़ा झटका लगा। 15 अगस्त उन्नीस को देश के बंटवारे के साथ ही महिंद्रा बंधुओं के सामने एक बड़ी समस्या खड़ी हुई। इधर देश धर्मों के आधार पर दो भागों में बंट गया और उधर कंपनी के हिंदू मुसलमान दोस्त बट गए। पाकिस्तान बनने के साथ ही मलिक मोहम्मद ने पाकिस्तान जाने का फैसला कर लिया। अब बस महिंद्रा एंड मोहम्मद से अलग होना चाहते थे। आखिरकार मलिक ने हिंदुस्तान छोड़ दिया और पाकिस्तान जाकर वहां के पहले वित्त मंत्री और फिर पाकिस्तान के तीसरे गवर्नर जनरल बने। इधर मलिक के जाने से महिंद्रा बंधुओं को भारी नुकसान का सामना करना पड़ा। इसकी वजह यह थी कि महिंद्रा एंड मोहम्मद कंपनी में मलिक की हिस्सेदारी काफ़ी ज़्यादा थी। कुछ समय के लिए लगा कि शायद महिंद्रा बंधु कंपनी को मलिक के बिना ना चला पाए और इसे बंद कर दें, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। दोनों ने अपनी हिम्मत बनाए रखी और कंपनी को आगे बढ़ाने का फैसला किया। मलिक गुलाम मोहम्मद के अलग होने के बाद महिंद्रा बंधुओं ने कंपनी का नाम बदलने का फैसला किया, मगर समस्या ये थी कि कंपनी महिंद्रा एंड मोहम्मद नाम से पहले ही रजिस्टर्ड थी। नाम को बदलने में कोई समस्या नहीं थी, लेकिन कंपनी की स्टेशनरी बेकार हो रही थी। कंपनी को एम एंड एम नाम ही चाहिए था। ऐसी स्थिति में कंपनी को मोहम्मद की जगह महिंद्रा नाम दिया गया और फिर कंपनी का नाम महिंद्रा एंड मोहम्मद से महिंद्रा एंड महिंद्रा हो गया। उन्होंने अमेरिकी कंपनी में काम करते हुए जीप देखी थी। उन्हें इस जीप का कॉन्सेप्ट पसंद आया और बस तब क्या था, उन्होंने भारत में जीप का निर्माण शुरू कर दिया। अब उनके पास अपनी कंपनी के माध्यम से सपने को पूरा करने का पूरा मौका था। कंपनी ने भारत में जीप का प्रोडक्शन शुरू कर दिया। इसी के साथ steel company Mahindra and Mahindra ने ऑटो इंडस्ट्री में कदम रखा। जीप बनाने के कुछ समय बाद ही Mahindra and Mahindra company light commercial vehicle और ट्रैक्टर की मैन्युफैक्चरिंग भी करने लगी। इस तरह ये कंपनी आगे बढ़ती रही। साल उन्नीस सौ इक्यानवे में महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप के लिए बहुत बड़ा साल साबित हुआ। यही वो साल था जब भारतीय अर्थव्यवस्था में उछाल आया और महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप ने इसी साल बड़ी छलांग लगाई। इस साल आनंद महिंद्रा इस ग्रुप के डिप्टी डायरेक्टर भी बने। आज महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप की कुल संपत्ति 22 बिलियन है। ये company SUVs, multi utility vehicle, light weight commercial vehicles, heavy weight commercial vehicles, दो पहिया मोटरसाइकिल और ट्रैक्टर आदि जैसे कई वाहनों का निर्माण करने लगी। इस ग्रुप का कारोबार आज 100 देशों में फैला हुआ है और 150 कंपनियों के साथ महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप ने 2.5 लाख से ज़्यादा लोगों को रोजगार दिया है। तो ये थी महिंद्रा एंड मोहम्मद से महिंद्रा एंड महिंद्रा के सफलता की कहानी। ऐसी और सफलता की कहानियों के लिए आप जुड़े रहें मेरे साथ और देखते रहिए SUNNICE NEWS। साथ ही साथ आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।